तो दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है टोटल दो पार्ट में है और दोनों पार्ट में ही मैं जिन खबरों के बारे में बताऊंगा उसके ऊपर कंफर्मेशन डीआरडीओ के चीफ के तरफ से दिया गया है। बेसिकली दोस्तों, वीडियो का जो पहला पार्ट है वो है Tejas Mark 2 एयरक्राफ्टों के पहले प्रोटोटाइप को लेके, जबकि वीडियो का दूसरा पार्ट भारत के लिए बनाए जाने वाले सिक्स जनरेशन के जेट इंजनों को लेके है। और दोस्तों, इन दोनों विषयों के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक defence research and development organisation मतलब डीआरडीओ के चीफ के तरफ से हाल ही में ही ये कंफर्म किया गया है कि Indian Air Force के लिए जो डीआरडीओ के द्वारा लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट मार्क 2 मतलब Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों का निर्माण किया जा रहा है, ये एक साल के अंदर रोल आउट होगा। मतलब दोस्तों, साल 2024 के समाप्त से पहले भारत के ये मीडियम वेट क्लास के एयरक्राफ्टों को डीआरडीओ के तरफ से रोल आउट कर लिया जाएगा। अब दोस्तों, देखा जाए तो Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट के ऊपर defence research and development organisation के शाखा Aeronautical Development Agency और Hindustan Aeronautics Limited के तरफ से काफी समय से काम किया जा रहा है, लेकिन पिछले साल के सितंबर 1 तारीख के दिन कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी मतलब सीसीएस के तरफ से Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के निर्माण और उसके टेस्टिंग के लिए 10,000 करोड़ रुपए का अनुमति दिया गया। और बेसिकली बताया जाता है कि इस तरीके के अनुमति के बाद ही एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के ऊपर काम शुरू किया जाता है। और दोस्तों, अब defence research and development organisation के chairman doctor Samir V Kamat के तरफ से मीडिया को यह जानकारी दिया गया है कि एक साल के अंदर मतलब साल 2024 के समाप्त से पहले डीआरडीओ के तरफ से केवल मात्र Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों के रोल आउट ही नहीं किया जाएगा, बल्कि साल 2027 के समाप्त से पहले इन एयरक्राफ्टों के टेस्टिंग को भी समाप्त किया जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि नेचुरली जब एयरक्राफ्टों के सीसीएस क्लियरेंस होता है तो उसके बाद कम से कम इन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों को निर्माण करने के लिए 3 साल का समय लगता है। और सीसीएस के तरफ से Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों को लेकर साल 2022 के सितंबर महीने में अनुमति दिया गया है, मतलब केवल मात्र एक ही साल हुआ है। और ऊपर से बताया जा रहा है कि एक साल के अंदर इन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों को रोल आउट किया जाएगा, जिसका मतलब यह है कि काफी कम समय के अंदर डीआरडीओ के तरफ से अपने एयरक्राफ्टों को तैयार किया जाएगा। वहीं पे दूसरी तरफ आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि Tejas Mk2 एयरक्राफ्ट असल में तेजस मार्क 1 के कोई अपग्रेडेड वर्जन नहीं है, बल्कि संपूर्ण रूप से एक अलग एयरक्राफ्ट है और इन एयरक्राफ्टों को एक 17.5 टन कैटेगरी के मीडियम वेट क्लास एयरक्राफ्ट के रूप में बनाया जा रहा है, जिनमें केवल मात्र इंजन या आकार में ही तब्दीली नहीं किया गया है, बल्कि संपूर्ण एयरक्राफ्टों के जो स्ट्रक्चर है और डिजाइन है उसमें भी परिवर्तन किया गया है। और ये भी रिपोर्ट आ रहा है कि Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों को केवल मात्र साल 2024 के अंत से पहले रोल आउट ही नहीं किया जाएगा, बल्कि इसके जो फर्स्ट फ्लाइट है वो भी उसके एक साल के अंदर मतलब साल 2025 के अंत से पहले अंजाम दिया जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को यह भी बता दूं कि एयरक्राफ्टों के फर्स्ट फ्लाइट के 2 साल के अंदर जो एयरक्राफ्टों के इनिशियल फ्लाइट ट्रायल है उसे भी अंजाम देने का इरादा रखा जा रहा है। और ये इनिशियल फ्लाइट ट्रायल कंप्लीट होने के बाद एयरक्राफ्टों के जो वेपन ट्रायल है उसका ज़िम्मेदारी Indian Air Force की तरफ़ से उठाया जाएगा। और इसी कारण आशा किया जा रहा है कि साल दो हज़ार उनतीस या उसके आसपास इन एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन भी शुरू हो जाए। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि डीआरडीओ के तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों के केवल मात्र कुछ इनिशियल एयर टू एयर और एयर टू ग्राउंड वेपन ट्रायलों को ही अंजाम दिया जाएगा और उसके बाद इन एयरक्राफ्टों को Indian Air Force के हवाले कर दिया जाएगा, क्योंकि इन एयरक्राफ्टों का कोई स्पेसिफिक आईओसी मतलब इनिशियल ऑपरेशनल क्लियरेंस या फाइनल ऑपरेशनल क्लियरेंस जैसे वेरिएंट नहीं होने वाला है। और इन एयरक्राफ्टों के जो वेपन ट्रायल है उसके बाद करीबन पांच साल तक चलेगा, जो कि Indian Air Force के तरफ़ से फ़ेज़ बाय फ़ेज़ तरीके से अंजाम दिया जाएगा। अब दोस्तों Indian Air Force के तरफ़ से ऑलरेडी छह स्क्वाड्रन Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर अपना कमिटमेंट किया जा चुका है, जो कि इनिशियली साल 2032 से मिग 29 जैसे एयरक्राफ्टों को Indian Air Force के बेड़े से रिटायर्ड करेगा, जबकि उसके बाद साल 2035 से इन्हीं एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके Indian Air Force के जैगुआर और मिराज 2000 जैसे एयरक्राफ्टों को भी रिप्लेस किया जाएगा। हालांकि दोस्तों छह स्क्वाड्रन मतलब करीब करीब 108 से लेकर 120 एयरक्राफ्ट होता है, जबकि कुछ रिपोर्टों के मुताबिक एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन शुरू होने के बाद इसके ऑर्डर की संख्या भी बढ़ सकता है, जिस तरीके से तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों के संख्या को बढ़ाया गया है। और दोस्तों ऐसे रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि Indian Air Force कम से कम 10 स्क्वाड्रन मतलब करीबन 200 के आसपास ऐसे एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के लिए खरीदेगा, क्योंकि जो मिराज 2000, मिग 29 और जैगुआर जैसे एयरक्राफ्ट है उसका संख्या भी Indian Air Force में करीब करीब 12 स्क्वाड्रन के आसपास है। और इन एयरक्राफ्टों को अगर Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों के द्वारा रिप्लेस करना है तो कम से कम 10 स्क्वाड्रन एयरक्राफ्ट तो अवश्य खरीदना पड़ेगा। वहीं पे दोस्तों Tejas Mk2 एयरक्राफ्टों को एक बहुत ही ताकतवर तरीन मीडियम क्लास एयरक्राफ्ट के रूप में बनाया जा रहा है, जो कि कम से कम साढ़े छह टन मतलब 6500 किलोग्राम तक वेट को कैरी कर सकेगा और इसमें तेरह हार्ड पॉइंट होगा, जिसके सहारे ये दुनिया के एडवांस तरीन air to air, air to ground, anti radiation मिसाइलों के साथ साथ कई तरीके के बॉम्ब्स को कैरी करेगा। और एवियोनिक्स के रूप में भी दोस्तों इन एयरक्राफ्टों में अत्याधुनिक एवियोनिक्स को लगाने का इरादा बनाया जा रहा है, क्योंकि भारत के पास फिलहाल ऐसे एवियोनिक्स के टेक्नोलॉजी भी है और ये टेक्नोलॉजी भारत को एएमसीए एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट से जहां पे मिल रहा है, तो वहीं पे तेजस मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्टों के सफलता के बाद भारत के पास काफी हद तक एयरक्राफ्ट रिलेटेड टेक्नोलॉजी और एयरक्राफ्ट रिलेटेड स्किल भी आ चुका है। अब दोस्तों चलिए जानते हैं वीडियो के दूसरे पार्ट के बारे में, जो कि इंडिया का सिक्स जनरेशन एयरक्राफ्टों के इंजनों को लेके है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि हाल ही में defence research and development organisation के chairman doctor Samir V Kamat के तरफ से ये कंफर्म किया गया है कि डीआरडीओ कई सारे ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के साथ कटिंग एज सिक्स जनरेशन के इंजनों के कोलैबोरेशन को लेकर बातचीत कर रहा है। अब दोस्तों डीआरडीओ के chief doctor Samir V Kamat के तरफ से अपने बयान में यह भी बताया गया है कि जो एएमसीए एयरक्राफ्टों के इनिशियल स्क्वाड्रन बनाया जा रहा है, जिसे कि एएमसीए मार्क वन कहा जाता है, वो असल में अमेरिकी ए फोर वन फोर इंजनों से लैस होगा। हालांकि इसके बाद में इसकी जो अपग्रेडेड वर्जन मतलब AMCA mark two aircraft बनेगा वो एक हाई थ्रस्ट इंजनों से लैस होगा और ये इंजन सिक्स जनरेशन के टेक्नोलॉजी वाला इंजन होगा। और दोस्तों डीआरडीओ के चीफ की तरफ से ये भी कंफर्म किया गया है कि इस तरीके के इंजनों के डेवलपमेंट का जो रिस्क है उसे कम करने के लिए और इंजनों के डेवलपमेंट के जो एक्सपर्टीज है उसे बढ़ाने के लिए डीआरडीओ कुछ फॉरेन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के साथ बातचीत कर रहा है। बातचीत का मकसद यह है कि ज्वाइंट डेवलपमेंट के अंतर्गत भारत की आवश्यकताओं को देखते हुए खाली इन इंजनों को तैयार ना किया जाए, बल्कि 10 साल के अंदर इंजनों के कंप्लीट डेवलपमेंट, जिसमें कि इंजनों के टेस्टिंग और ट्रायल के साथ साथ इंटीग्रेशन भी शामिल है, उसे भी कंप्लीट किया जाए। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि फ़िलहाल डीआरडीओ कुछ फॉरेन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर जैसे कि फ्रांस के सैफरॉन, ब्रिटेन के रोल्स रॉयस और अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रिक के साथ पार्टनरशिप को लेकर बातचीत भी कर रहा है। और ये जो डील है ये लगभग लगभग अपने फाइनल स्टेज में है और आने वाले छह महीने के अंदर डील के ऊपर हस्ताक्षर भी कर लिया जाएगा। हालाँकि दोस्तों, ज्यादातर मीडिया रिपोर्टों में यही दावा किया जा रहा है कि डीआरडीओ और फ्रांस के कंपनी सैफरॉन के बीच में ही यह डील होगा और शायद सैफरॉन ही भारत के लिए इन जेट इंजनों का निर्माण करे। दोस्तों, इनिशियल स्टेज में AMCA मार्क वन एयरक्राफ्टों में लोकली मैन्युफैक्चर किए जाने वाले एफ फोर वन फोर इंजनों का इस्तेमाल होगा, जिसे कि भारत के द्वारा अमेरिका से Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों के लिए खरीदा जा रहा है और अमेरिका के साथ इसके भी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के डील के ऊपर ही हस्ताक्षर हो रहा है, ताकि संपूर्ण रूप से इसे भारत में मैन्युफैक्चर किया जा सके और भारत को कम से कम इन इंजनों के अस्सी प्रतिशत तक टेक्नोलॉजी मिल सके। पर दोस्तों, वहीं पे मार्क टू में जो सिक्स जनरेशन के इंजनों का इस्तेमाल का बात कहा जा रहा है, उससे एयरक्राफ्टों के जो परफॉर्मेंस है वो तो एनहेंस होगा ही, साथ में एयरक्राफ्टों के रेंज एफिशिएंसी भी बढ़ेगा और एयरक्राफ्ट सुपर मैन्यूवरेबल एयरक्राफ्ट के साथ साथ एक सुपर क्रूजर एयरक्राफ्ट भी बन जाएगा। दोस्तों, डीआरडीओ के चीफ के तरफ से अपने बयान में यह भी बताया गया है कि ये जो नया इंजन है ये 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट कैपेबिलिटी वाला इंजन होगा, जो कि भारत के इंजन डेवलपमेंटों के कोर के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा और शायद इन इंजनों का इस्तेमाल AMCA मार्क टू एयरक्राफ्टों के अलावा भी अन्य एयरक्राफ्टों में किया जाए। और वहीं पे दोस्तों, इन इंजनों का इस्तेमाल करके शायद अन्य इंजन मतलब इसके स्केल अप वर्जन और स्केल डाउन वर्जनों को भी तैयार किया जाए। पर दोस्तों, ये भी कंफर्म हो रहा है कि ये जो इंजन है ये जनरली 75 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट ड्राई कंडीशन में प्रोड्यूस करेगा, मतलब इन इंजनों का क्षमता लगभग लगभग ए एल थर्टी वन इंजनों के ही बराबर का होगा, जो कि भारत सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल कर रहा है। और दोस्तों, ए एल थर्टी वन इंजनों के ड्राई थ्रस्ट करीब करीब 76 किलोन्यूटन है और ये आफ्टर बर्नर के साथ करीबन 130 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सकता है। मतलब ये जो नया सिक्स जनरेशन का इंजन है, इसमें अगर कोई नया और अपग्रेडेड आफ्टर बर्नर का इस्तेमाल किया जाता है तो शायद ये जो इंजन है ये 130 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट फ्यूचर में प्रोड्यूस कर सके। और दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो इन इंजनों का इस्तेमाल भारत कई तरीके के एयरक्राफ्टों में, जैसे कि अपने हैवी वेट फाइटर एयरक्राफ्टों से शुरू करके सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों के अपग्रेडेशन के प्रोजेक्ट में भी कर सकेगा। इवन दोस्तों, सिक्स जनरेशन के इंजन के रूप में इस इंजन को डेवलप करने का इरादा भी इसीलिए है ताकि भविष्य में भारत जो सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्टों को बनाएगा उन एयरक्राफ्टों के जरूरतों को भी इन्हीं इंजनों के द्वारा पूरा किया जा सके। हालाँकि कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि अगर सैफरॉन के साथ भारत इन इंजनों को बनाता है, जो कि संभावनाएं सबसे अधिक है, तो इन इंजनों के इस्तेमाल twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों में भी हो सकता है, जो कि नेवी के लिए बनाया जा रहा है। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के एक मार्क टू वर्जन को भी बनाया जा सकता है, जो कि प्रॉपर फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट होगा। और फिलहाल के जो twin engine deck based fighter aircraft है ये माइनस फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट के रूप में बनाया जा रहा है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ से ये जो इंजनों के प्रोजेक्ट और Tejas मार्क टू एयरक्राफ्टों को नेक्स्ट ईयर तक तैयार करने को लेकर इरादा रखा जा रहा है, ये कहाँ तक भारत को आत्मनिर्भर होने में मदद करेगा? कॉमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।